Hi friend, this is Asim from Campus Law Center, Faculty of Law, University of Delhi. Today I would like to discuss landmark case of Law of Torts which is mentioned in our case mat. Case का नाम है McLoughlin V O'Brian. ये उन्नीस का केस है और ये जो केस है वो मुख्य रूप से नर्वस शॉक पे बेस्ड है। तो चलिए अब इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट पे आते हैं। इस केस में डिफेंडेंट के नेग्लिजेंस की वजह से प्लेंटिफ के हस्बैंड और उसके तीन बच्चों का रोड एक्सीडेंट हो जाता है, जिसमें प्लेंटिफ का एक बच्चा जो है मारा जाता है और साथ ही हस्बैंड और बाकी जो दो बच्चे होते हैं वो सेवरली इंजर्ड हो जाते हैं। एक्सीडेंट के टाइम पे प्लेंटिफ जो होती है वो लगभग दो मील दूर होती है एक्सीडेंट के प्लेस से। उसके बाद क्या होता है कि प्लेंटिफ को बताया जाता है कि आपके हस्बैंड और आपके बच्चों का एक्सीडेंट हो गया है, तो प्लेंटिफ को हॉस्पिटल ले जाया जाता है, जहां पर वो अपने इंजर्ड हस्बैंड को देखती है और दो बच्चों को देखती है कि वो इंजर्ड हैं, और साथ ही साथ ये भी सुनती है कि उसकी डॉटर का डेथ हो गया है। तो प्लेंटिफ जो है वो नर्वस शॉक से सफ़र कर जाती है और इसकी वजह से वो कंपनसेशन क्लेम करती है डिफेंडेंट के अगेंस्ट में। तो चलिए अब कोर्ट के ऑब्जर्वेशन और डिसीजन पे आते हैं। जब मामला कोर्ट में जाता है तो कोर्ट प्लेंटिफ के नर्वस शॉक सफ़र करने की वजह से जो डैमेज हुआ है उसके कंपनसेशन क्लेम को अलाउ कर देती है। ये अलग बात है कि एक्सीडेंट के टाइम पर प्लेंटिफ जो है उस सीन पे नहीं थी, यानी कि जहाँ पर एक्सीडेंट हुआ था वहाँ पर प्लेंटिफ नहीं थी। प्लेंटिफ ने अपने एक्सीडेंटल हस्बैंड और बच्चों को देखा इंजर्ड, और साथ ही ये सुना कि उसकी एक बेटी की डेथ हो गई है। इस वजह से प्लेंटिफ जो है नर्वस शॉक में गई और कोर्ट कहती है कि ये सब जो हुआ है वो डिफेंडेंट के नेग्लिजेंस की वजह से हुआ है, इसलिए यहाँ पर कोर्ट जो है कंपनसेशन अलाउ कर देती है जो नर्वस शॉक की वजह से प्लेंटिफ का डैमेज हुआ होता है। तो इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट यही है। I hope कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको इस केस का Pdf चाहिए तो कमेंट बॉक्स में WhatsApp नंबर दिया गया है, मैसेज करके Pdf ले सकते हैं। Thank you so much.